भारत देश में प्रत्येक जरूरतमंद नागरिकों को अनाज मिले और उसका परिवार भूखा न रहे, इस दृष्टिकोण से वर्ष 2013 में राष्ट्रीय अन्न सुरक्षा अधिनियम के तहत राशन योजना की शुरुआत की गई थी। लेकिन इस योजना के प्रारंभ होने के बावजूद गोंदिया जिले में अनेक ऐसे परिवार थे जो शासन की योजना से वंचित होकर इसका लाभ नहीं उठा पा रहे थे।
गोंदिया विधानसभा क्षेत्र से विधायक विनोद अग्रवाल ने इस अनाज वितरण प्रणाली और अन्न आपूर्ति व्यवस्था को लेकर महाराष्ट्र सरकार में अन्न और नागरिक आपूर्ति और ग्राहक संरक्षण मंत्री छगन भुजबल से मुलाकात कर राज्य के अति पिछड़े गोंदिया जिले में अनाज कोटे को बढ़ाकर देने की मांग की थी। विधायक अग्रवाल ने अन्न आपूर्ति मंत्री छगन भुजबल से कहा था कि जिले में प्राधान्य कुटुंब लाभार्थी संख्या और अंत्योदय योजना के कार्ड धारकों की संख्या के लिहाज से राशन कोटा में कमी होने से इसका लाभ जरूरतमंदों को प्राप्त नहीं हो पा रहा है। प्रत्येक जरूरतमंद को राशन का लाभ मिले और उसका परिवार अनाज से वंचित न हो, इस हेतु राशन कोटे के स्टॉक में बढ़ोतरी की मांग की थी। अन्न आपूर्ति मंत्री छगन भुजबल ने विधायक विनोद अग्रवाल को विश्वास दिलाया था कि जिले के लाभार्थियों के साथ न्याय किया जाएगा और राशन कोटे में बढ़ोतरी की जाएगी। इसी आश्वासन की पूर्तता के तहत अन्न नागरिक पुरवठा और ग्राहक संरक्षण विभाग द्वारा शासन निर्णय क्रमांक असूका 2021 प्रक्र छियासठ नापू 22 दिनांक 12 फरवरी 2022 जारी करते हुए प्राधान्य कुटुंब योजना और अंत्योदय लाभार्थी कार्ड योजना के तहत राशन कोटे में बढ़ोतरी की गई। इस स्टॉक बढ़ोतरी के तहत प्राधान्य कुटुंब लाभार्थी संख्या में बीस हजार और अंत्योदय कार्ड धारक लाभार्थी संख्या में दो हजार कार्ड की बढ़ोतरी कर बड़ी राहत दी गई। वर्तमान में जिले में छह लाख चौरानवे हजार पाँच सौ साठ प्राधान्य कुटुंब लाभार्थी संख्या और अस्सी हजार एक सौ इक्यानवे अंत्योदय कार्ड धारक लाभार्थी संख्या है। विधायक विनोद अग्रवाल ने अन्न आपूर्ति मंत्री का आभार मानते हुए कहा कि अब जिले में कोई भी जरूरतमंद परिवार अनाज से वंचित न हो, इस हेतु कटिबद्धता से कार्य कर रहे हैं। उन्होंने अन्न पुरवठा विभाग को जरूरतमंद परिवारों के आने वाले आवेदनों को त्वरित पूर्ण कर उन्हें राशन सुविधा का लाभ देने के निर्देश दिए। वहीं जिन्हें राशन नहीं मिल रहा है उन्हें राशन वितरण किए जाने के आदेश दिए। गोंदिया से INBCN NEWS के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।